नमस्कार दोस्तोंสवागत है आपका हमारे चनल PK गुरुजी में आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैस का पिष्ण डिसकस करने वाले हैं तो जिस पिष्ण को हम डिसकस करने वाले हैं उस पिष्ण को सबसे पहले देख लेते हैं उप्रिष्ण हमारा क्या है कि एक बैक्ति ने बेतनमान आरेस तरासी पचीस डैस पचास डैस बानवे पचत्तर डैस पचत्तर डैस दस हजार चैसो साथ में नौकरी का पदभार सम्हाला तेईस बस उपरांद उसका बेतन कितना होगा यानि कि कोई बैक्ति है जब उसकी जौब लगी जब उसने जौइन किया पदभार सम्हाला तो उसका बेतनमान यह था तरासी पचीस से लेके दस अजार चैसो साथ तक आप उसने हमसे पूचा है कि अगर उसको नौकरी करते करते तेईस साल हो गए है तो आप उसका बेतन कितना होगा यह हमें बताना है तो सबसे पहले जब उसने नौकरी की सुरुवात की थी तो बेतन कितनी थी 83 25 ठीक है अब उसमें हर साल कितने की बिद्धी होना है 50-50 की बिद्धी होना है कब तक जब तक उसका बेतन 9275 ना हो जाए ठीक है तो कब हो जाएगा कितने साल बाद इससे पहले हमें इसको घटाना पड़ेगा 9275 में हमने 83-25 को क्या किया माइनस कर लिया ठीक है जब माइनस करेंगे 5 में से 5 जाएंगे 0 7 में से 2 जाएंगे 5 और 12 में से 3 जाएंगे 9 और यहां कुछ नहीं कितने रुपे बढ़े उसके 950 रुपे बढ़े हर साल कितने बढ़ने हैं 50 रुपे 50 से हमने इसको डिवाइड कर दिया 0 से 0 कर जाएगा 5 से काटेंगे 19 पना 95 यानि 19 बर्स बाद वह बैक्ती कहां पहुंच जाएगा इस स्केल पहुंच जाएगा 9275 वाले स्केल पर अब 19 बर्स तो यहां निकल गए टोटल कितने बर्स बताना है हमें बढ़ाए हम अब लेकिन कितने बढ़ना है 75 रुपे बढ़ना है तो 75 में कितने का गुड़ा करेंगे 4 का तो 75 जब 4 का गुड़ा होता है तो कितना आएगा 300 तो यहनि अब उसकी बेतन इससे 300 और बढ़ जाएगी तो 9275 में हमने 300 की बद्धी और कर दी तो यहां 5 हुगा यहां 7 हुगा यहां 5 हुगा और यहां 9 हुगा ठीक है तो अब उसका बेतन कितना होगा अब उसका बेतन होगा 9575 रुपे ठीक है 23 बस बाद उसका उपरांद कितना बेतन है 9575 रुपे और ऐसे ही नौलेज बढ़ाने बाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चनल पीके गुरू जी के साथ नमस्कार